जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं the army boy YouTube channel. तो आज हम करेंगे Ram Singh Yadav Book का प्रैक्टिस सेट नंबर चार, जो कि आपके आने वाले इंडियन आर्मी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो आज हम करेंगे 50 क्वेश्चन, जिसमें से आपको जो है अपना मॉक टेस्ट लगाना है और आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं ये आपको बताना है। बिना टाइम बंदे सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं और आपका एग्जाम से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन रहता है तो आप मुझे जो है इस नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। बिना टाइम से सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन आता है, अर्जुन पुरस्कार कब शुरू किया गया था? तो अर्जुन पुरस्कार जो है ये आपको पता होगा, स्पोर्ट्समैन यानी आपका खेलों में ये दिया जाता है और इसकी शुरुआत जो हुई थी उन्नीस सौ इकसठ, ठीक है, उन्नीस सौ इकसठ में इसकी शुरुआत हुई थी। और उन्नीस सौ इकसठ से एक और जो क्वेश्चन हमारा बनके आता है, गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद करवाया था? उन्नीस सौ इकसठ में ही आज़ाद करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है, भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की कुल संख्या कितनी है? और वर्तमान में देखा जाए जो केंद्र शासित यानी यूटी स्टेट है उनकी कुल संख्या जो है वो कितनी है? वो आठ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निर्माता कौन थे? भारतीय संविधान के जो निर्माता थे वो कौन थे? वो आपके भीमराव अंबेडकर जो थे, इन्हें भारतीय संविधान का निर्माता भी कहा जाता था। और नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन बनके आता है पंडित जवाहरलाल नेहरू से, क्वेश्चन आता है तेरह दिसंबर उन्नीस सौ चालीस को, ठीक है, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ चालीस को पंडित पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत कर संविधान की आधारशिला रखी थी। तो क्वेश्चन बन के आता है कि तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो है उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है, किस नदी को नमक की नदी कहा जाता है? तो लूनी नदी को नमक की नदी भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पांच आपका आता है, भगवान महावीर का जन्म स्थान कहाँ स्थित है? तो स्वामी महावीर जैन का जो जन्म स्थान है वो वैशाली कुंडलग्राम, ठीक है, वैशाली कुंडलग्राम में इनका जन्म हुआ था। फिर क्वेश्चन आपके आता है, जैन धर्म की स्थापना किसने करी थी? जैन धर्म की स्थापना आपका ऋषभदेव ने जैन धर्म की स्थापना करी थी। और वास्तविक संस्थापक जो है स्वामी महावीर जैन को वास्तविक संस्थापक माना जाता है जैन धर्म का। और ये कितने गुरु थे? ये चौबीसवें तीर्थक थे आपके जैन धर्म के और अंतिम तीर्थक थे। क्वेश्चन आपका आता है, स्वामी महावीर जैन को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? ऋजुपालिका नदी के तट पर जो है वो स्वामी महावीर जैन को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी और पहला उपदेश जो है ना राजगिरी में दिया था। मृत्यु जो है इनकी पावापुरी में हुई थी। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैन धर्म की संगतियां किस भाषा से संबंधित है या फिर जैन धर्म की भाषा कौन सी है? जैन धर्म की भाषा जो है आपकी कौन सी है? प्राकृत है, ठीक है। प्राकृत जो है ये इनकी भाषा है। और जैन धर्म की संगतियां कितनी थी? दो संगतियां थी जैन धर्म की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है रघुवंश नामक पुस्तक डैश ने लिखी थी। रघुवंश पुस्तक जो है किसने लिखी थी? आपका कालिदास ने रघुवंश नामक पुस्तक लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, पंचशील पर किन दो देशों के हस्ताक्षर किए थे? तो पंचशील पर किन दो देशों ने हस्ताक्षर किए थे? भारत और चीन ने पंचशील पर हस्ताक्षर किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्रसिद्ध हजरतबल दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो प्रसिद्ध हजरतबल दरगाह जो है ये आपका श्रीनगर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है किस शहर को अरब सागर की रानी कहा जाता है? तो किस शहर को अवर अरब माफ करें अरब सागर की रानी कहा जाता है? कोची को अरब सागर की रानी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका आता है, क्वेश्चन है हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? हुमायूं का जो मकबरा है वो आपका दिल्ली में स्थित है। क्वेश्चन आता है बाबर का मकबरा भारत में कहाँ था? ठीक है, बाबर का जो मकबरा था वो आगरा में था, बाद में इसे लाहौर काबुल में दफनाया गया था। क्वेश्चन आता है अकबर का, ठीक है, अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? तो अकबर का मकबरा जो है वो सिकंदराबाद में स्थित है। फिर क्वेश्चन आता है शाहजहां का मकबरा कहाँ है? शाहजहां को मकबरा जो है वो आपका आगरा ताजमहल में, ठीक है, आगरा ताजमहल में स्थित है। और औरंगजेब का औरंगाबाद में स्थित है मकबरा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है निम्न में से किस भारतीय नागरिक को नोबेल शांति पुरस्कार 2014 से सम्मानित किया गया था? तो नोबेल शांति पुरस्कार 2014 जो है ये किसे मिला था? कैलाश सत्यार्थी को मिला था। क्वेश्चन आपका आता है 2019 का अर्थशास्त्र में किस भारतीय को नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो शांति में अभिजीत बनर्जी को जो है, जो कि अमेरिका के अब्बासी हैं और भारतीय मूल से संबंधित हैं, उन्हें 2019 का अर्थशास्त्र में पुरस्कार नोबेल पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आज आता है, ये क्वेश्चन रिपीट है, हजरत बल दरगाह आपकी श्रीनगर में स्थित है। क्वेश्चन आपका आता है निम्न में से कौन सा देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार अवार्ड है? यहाँ पर सबसे बड़ा खेल पुरस्कार की बात हो रही है भारत की। अर्जुन अवार्ड आपका ये भी आपका जो है स्पोर्ट्स पर्सन को दिया जाता है। द्रोणाचार्य अवार्ड जो है ये आपका कोच को दिया जाता है, ठीक है, गुरु को दिया जाता है द्रोणाचार्य पुरस्कार। और राजीव गांधी खेल रत्न जो है ये खेलों का सबसे बड़ा पुरस्कार है। राजीव गांधी खेल रत्न जो है ये खेलों का सबसे बड़ा पुरस्कार है। अब आपके लिए क्वेश्चन है, राजीव गांधी खेल रत्न जो है इसकी शुरुआत कब हुई थी, किस सन में इसकी शुरुआत हुई थी? क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो बाघ जो है ये भारत का राष्ट्रीय पशु है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित हैं? साइना नेहवाल जो है आपका बैडमिंटन से संबंधित है। सुनील छेत्री आपका आ सकता है, सुनील छेत्री आपका फुटबॉल से संबंधित है। ध्यानचंद आपका पूछता है, ध्यानचंद किस खेल से संबंधित है, या आपके हॉकी से संबंधित है। सानिया मिर्जा भी कभी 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 पूछ लेता है, जो कि आपके टेनिस से संबंधित है। क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट आपका साइंस का क्वेश्चन है, बैटरी में कौन सी ऊर्जा भंडारित होती है? बैटरी जो होती है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर दी है। तो बैटरी में रासायनिक ऊर्जा होती है जो कि विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। क्वेश्चन आपका आता है, एल्यूमिया एक मानव बीमारी है जो प्रमुख रूप से डैश को प्रभावित करती है। माफ करिए, ल्यूकीमिया, ठीक है, ल्यूकीमिया बीमारी जो है किस अंग को प्रभावित करती है? तो ये रक्त कोशिका, ठीक है, रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करती है आपकी ल्यूकीमिया नामक बीमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, इनमें से कौन सा पदार्थ तेजाब अम्ल है? ठीक है, आपको बताना है कौन सा अम्ल जो है, ठीक है, या जो पदार्थ है वो एसिड या फिर अम्ल है। एच टू एस ओ फोर, ठीक है, एच टू एस ओ फोर जो है ये आपका एक प्रकार का अम्ल या फिर एसिड होता है और मेरे ख्याल से इसे अम्लों का राजा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, अल्फा कण होते हैं, जो आपके अल्फा कण जो होते हैं वो क्या होते हैं? धनात्मक, माफ करिए, धनात्मक होते हैं, ऋणात्मक होते हैं, उदासीन होते हैं, उपभोक्ता सभी होते हैं। ठीक है, अल्फा कण जो होते हैं वो धनात्मक कण होते हैं, यानी पॉजिटिव कण होते हैं। क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर बीस है, सूर्य के चारों तरफ किस ग्रह के रास्ते को क्या कहा जाता है? जो सूर्य के चारों तरफ ग्रह होता है उसके रास्ते को क्या कहा जाता है? उसे ऑर्बिट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि होती है वो यकृत जो होती है सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर बाईस है, बिजली गिरते समय कौन सी गैस पैदा होती है? जब बिजली जो गिरती है तो कौन सी गैस जो है पैदा होती है? नाइट्रिक ऑक्साइड। नाइट्रिक ऑक्साइड जो है ये गैस पैदा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है सबसे हल्का तत्व है। सबसे हल्का तत्व जो होता है वो हाइड्रोजन जो होता है ये सबसे हल्का तत्व होता है। और पीरियोडिक टेबल में हाइड्रोजन की नंबरिंग कौन सी है? एक नंबर पर रखा गया है, सबसे स्टार्टिंग में आपका हाइड्रोजन ही रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, एक किलो कैलोरी में कितनी कैलोरी होती है? तो एक किलो कैलोरी में आपकी हजार कैलोरी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्न में से कौन सा रोग दूषित भोजन से फैलता है? टाइफाइड जो है आपका दूषित भोजन से फैलता है। ट्यूबरकुलोसिस जो है इसे टीबी कहते हैं, मेरे ख्याल से आपका किसके द्वारा फैलता है? ये आपका बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है। क्षय रोग भी इसे कहते हैं या फिर तपेदिक भी इसे कहते हैं। चिकन पॉक्स मेरे ख्याल से वायरस से फैलता है या किससे फैलता है इसकी ज़्यादा मुझे पता नहीं है। इबोला वायरस जो है, ठीक है, इबोला वायरस आपने नाम सुना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है एक मछली श्वसन के लिए उपयोग करती है, गलफड़ों यानी गिल का प्रयोग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कौन सी गैस जहरीली होती है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड जो होती है एक जहरीली गैस होती है जो कि हमारी गाड़ियों से निकलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है लाल रिबन हरे बल्ब के ऊपर कैसी दिखाई देती है? यानी लाल बल्ब या लाल रिबन जो होता है उसके उसको जो है आप हरे बल्ब के ऊपर रखोगे तो वो काला दिखाई देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है मेंढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेंढक के हृदय में तीन कक्ष होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है निम्न में से विस्फोटक कौन सा है? आपका टी एन टी, ठीक है, टी एन टी और टी एन बी ये दोनों जो हैं ये विस्फोटक हैं आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, रीजनिंग का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन आपको ये नंबरिंग दी हुई है, आपको नेक्स्ट वैल्यू पुट करनी है। सताइस में क्या जमा करेंगे या फिर क्या प्लस करेंगे आपका पैंतीस आएगा। सताइस में आप पाँच प्लस करोगे तो कितना आएगा, बत्तीस आ जाएगा। बत्तीस में माइनस दो करोगे तीस आ जाएगा। तीस में प्लस पाँच करोगे पैंतीस आएगा। पैंतीस में माइनस दो करोगे कितना आ जाएगा, तैंतीस आ जाएगा। अब आपका तैंतीस में प्लस होगा या माइनस होगा, ठीक है, तैंतीस में कितने प्लस होंगे, पाँच प्लस होंगे, कितना आएगा, अठत्तीस आपके पास आ जाएगा। या फिर इस तरह भी देख सकते हैं, यहाँ पर एक छोड़ा, इनमें गैप देखना है, नेक्स्ट आपके पास आएगा, इनमें गैप देखना है, फिर इनमें गैप देखना है, देखना है, ठीक है, तीन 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 का तीन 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 का प्लस फिर तीन होगा, ठीक है, पैंतीस में तीन करोगे अठतीस आपके पास आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रीजनिंग का हमारा अगला क्वेश्चन आता है, घड़ी जो है वो समय बताती है, अखबार जो है वो किस प्रकार संबंधित होगी? घड़ी से आपका समय संबंधित है, अखबार से आपका क्या संबंधित होगा, कागज, समाचार, नौकरी या फिर चलचित्र। तो अखबार से आपका समाचार यानी अखबार से हम जो है समाचार पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, यहाँ पर ये वर्ड जो है इसकी कोडिंग ये है, ठीक है, इसकी कोडिंग जो है ये है, इसकी आपको बतानी है किस प्रकार संबंधित आपके, तो आपको देखना है, ठीक है, एम से क्या के किस तरह संबंधित है, एम से के जो है ये किस तरह संबंधित है, इसमें जो है माइनस दो हो रहे हैं, ठीक है। यू जो है वो के डब्ल्यू से किस तरह संबंधित है, यू जो है ये के से प्लस दो हो रहे हैं, ठीक है, और एस जो है वो क्यू से किस तरह संबंधित है, ये माइनस दो हो रहे हैं, ठीक है, और आई जो है वो के से किस तरह संबंधित है, आई जो है किस तरह किस तरह संबंधित है, प्लस दो हो रहे हैं, ठीक है, पहले माइनस दो हो रहे हैं, फिर प्लस दो हो रहे हैं, फिर माइनस आपके दो हो रहे हैं, फिर प्लस दो हो रहे हैं, इस तरह आपका चल रहा है, ठीक है, इसे आप देख सकते हो।
एस में क्या करोगे, एस में पहले माइनस दो करोगे, पहले माइनस हो रहा है फिर आपका प्लस हो रहा है। एस में दो माइनस करोगे कितना आएगा आपके पास, क्यू आ जाएगा, ठीक है। क्यू कितने में से, क्यू तीन में, तो डी ऑप्शन आपका नहीं हो सकता, ठीक है। फिर आपको पी में क्या करना है, पी में प्लस दो करने है, पी में प्लस दो करोगे तो आपके पास आर आ जाएगा। अब आपको देखना है क्यू के बाद आर किस किस में है, ठीक है, इसमें भी है, इसमें भी है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी नहीं हो सकता। फिर आपको देखना है आर के बाद क्या होगा, आर के बाद दो माइनस हो गए तो आर में दो माइनस करोगे कितना आएगा आपके पास, पी आ जाएगा। अब आपको देखना है Q R P, Q R P इसमें नहीं है, क्यू आर पी इसमें है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही रहेगा। पूरा करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, आपको बताना है ये वर्ड आपको दिया हुआ है, इस वर्ड से कौन सा वर्ड जो है वो नहीं बनता, ठीक है, इस वर्ड से कौन सा वर्ड जो है वो नहीं बनता। देखना है पहले में ई है, इसमें भी ई है, एन है इसमें, इसमें भी एन है, टी है इसमें, टी है आपका, इसमें आर है कहीं, आर भी है आपका, ए है तो आपका इसमें ए कहीं भी नहीं है, ठीक है। इस वर्ड में आपका ए जो है वो कहीं भी नहीं है, पर इस वर्ड में आपको ए देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है सही रहेगा। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा आपको अजीब सा क्वेश्चन लगेगा। सोहन अपने घर से पश्चिम की ओर पंद्रह किलोमीटर चलता है। पहले आप दिशा बना लो, उत्तर आपका यहाँ आ गया, दक्षिण आपका यहाँ आ गया, ठीक है, और आपका पूर्व आपका यहाँ आ गया और पश्चिम आपका यहाँ आ गया। बोलता है अपने घर से, मान लिया उसका घर ये है, यहाँ से पश्चिम और यानी ये पश्चिम आपका यहाँ इस साइड होगा, कितना चलता है पंद्रह किलोमीटर चलता है, ठीक है, पंद्रह किलोमीटर ये चल लिया। फिर बोलता है फिर अपनी बाईं ओर मुड़ता है, यानी बाईं ओर कहाँ मुड़ेगा, नीचे को मुड़ेगा, और कितना किलोमीटर चलेगा, बीस किलोमीटर चलेगा। ये बीस किलोमीटर चल लिया, ठीक है, यहाँ तक ये बीस किलोमीटर हो गया। फिर वो बोलता है वह फिर से, ठीक है, वह फिर से पूर्व में मुड़कर पच्चीस किलोमीटर चलता है। फिर वो कहाँ साइड चलता है, ठीक है, यहाँ से बीस किलोमीटर चल लिया, उसके बाद बोलता है वो पूर्व साइड मुड़ता है, पूर्व साइड की साइड होगी तो पूर्व जो है आपकी इस साइड है, यानी इस साइड कितना चलेगा, पच्चीस किलोमीटर चलेगा। यहाँ आप कितना चल गया, पच्चीस किलोमीटर ये चल लिया। फिर बोलता है कि वह अपने बाएं ओर मुड़ता है। अब उसका बाएं साइड कौन सा साइड होगा, ठीक है, ऊपर की ओर बाएं साइड होगा, और कितना किलोमीटर चला, बीस किलोमीटर वो चला। तो यहाँ तक इसका बीस किलोमीटर आ गया, ठीक है। अब बोलता है कि वह यहाँ से, ठीक है, यहाँ से अपने घर की दूर कितनी है, ठीक है, वह अपने घर से कितनी दूर है। तो यहाँ से आपका ये पंद्रह था, ठीक है, ये आपका पंद्रह, बीस में से पच्चीस में से पंद्रह निकाल दो, ठीक है, आपका दस आ गया। तो इसका कितना गैप रहेगा, तो दस किलोमीटर दूर है, ठीक है, वो कितनी किलोमीटर दूर है, वो आपका दस किलोमीटर है अपने घर से।
मैथमेटिक्स के क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं एक क्वेश्चन जो है हमारे पिछले मॉक टेस्ट का रह गया था, क्वेश्चन नंबर अठतीस, जो आपको मैं सॉल्व करा देता हूँ। दो एक्स प्लस तीन वाई प्लस टू और x plus two y minus two को आपको योग यानी प्लस करना है। सिंपल सा एक क्वेश्चन है। पहले बोलता है क्वेश्चन क्या है, दो एक्स प्लस तीन वाई प्लस टू बोलता है, इसमें आपको क्या प्लस करना है, एक एक्स प्लस दो वाई माइनस दो आपको क्या है प्लस करने हैं, ठीक है। दो एक प्लस कर दोगे, ठीक है, दो एक्स में एक एक्स प्लस कर दोगे तीन एक्स आपके पास आ जाएगा। फिर तीन बाई में दो वाई प्लस कर दोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच वाई आपके पास आ जाएगा। आपका यहाँ प्लस और यहाँ माइनस है, ठीक है, प्लस माइनस माइनस होता है और फिर आपको प्लस करना है, फिर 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 आप प्लस माइनस करोगे तो माइनस ही आपका होगा, यानी यहाँ जो होगा ये आपका माइनस हो जाएगा, ठीक है। दो से दो कट जाएगा, यहाँ आपका जीरो आ जाएगा। तो वैल्यू क्या आएगी आपके पास, तीन एक्स प्लस पाँच वाई, तो ये आपके पास आंसर आएगा, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर होगा। तो प्रैक्टिस सेट नंबर चार का मैथमेटिक्स का पहला क्वेश्चन आता है, तीन एक्स की पावर तीन बराबर है तीन सौ पचहत्तर। एक्स की वैल्यू आपको ज्ञात करनी है, एक्स की पावर तीन आप यहीं रहने दे, तीन सौ पचहत्तर के नीचे तीन आपका यहाँ आ जाएगा, इसके नीचे आ जाएगा, इसे आप काट दो कितना आ जाएगा एक सौ पच्चीस, ठीक है, एक सौ पच्चीस आ गया। अब आप ये क्यूब है दूसरी साइड ले जाओगे आपका हो जाएगा, ठीक है, अंडर रूट टाइप आपका क्यूब आ जाएगा, ठीक है, ये पावर तीन आ जाएगी। तो आपको देखना है पच्चीस जो है, ठीक है, किसके क्यूब में आता है, एक सौ पच्चीस जो है वो किसके क्यूब में आता है, तो पच्चीस जो है पाँच के क्यूब में आता है, ठीक है, पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच या फिर पाँच की पावर तीन जो होता है वो क्या होती है, वो आपकी एक सौ पच्चीस होती है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, एक्स की वैल्यू आपके पास पाँच आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है पॉइंट जीरो सात गुणा दस पॉइंट तीन, इसे आपको सॉल्व करना है, ठीक है, सीधा मल्टीप्लाई कर दो, आपके पास कितना आ जाएगा, आपके पास करीबन आ जाएगा ग्यारह पॉइंट जीरो इक्कीस, ठीक है, जीरो ग्यारह पॉइंट जीरो इक्कीस, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है सही रहेगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन ये बोलता है, पर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो इस क्वेश्चन को आपको छोड़ सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, बोलता है एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग कितनी भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर होता है, तो कितनी भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर होता है, तो इसका सही आंसर क्या रहेगा, क्वेश्चन नंबर चौंतीस का ऑप्शन नंबर सी जो है वो दो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है न्यून कोण कितनी डिग्री का होता है, जो न्यून कोण होता है वो कितनी डिग्री का होता है, नब्बे डिग्री से कम का कोण होता है, ठीक है, न्यून कोण जो होता है वो नब्बे डिग्री से कम का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन आता है एक घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, ठीक है। दो क्वेश्चन बनते, क्षेत्रफल से दो क्वेश्चन आते हैं, जैसे घन हो गया, क्यूब हो गया, ये सभी जो होते हैं, आयतन आ गया, गोलाकार हो गया, ठीक है, इन सभी के जो दो दो क्षेत्रफल बनते हैं, संपूर्ण और अर्ध, ठीक है, वक्र या फिर बकर मेरे ख्याल से कहते हैं, आधे का, अंदर का या फिर पूरे का, ऐसे करके इसके बनते हैं। तो संपूर्ण क्षेत्रफल जो होता है वो घन का क्या होता है, सिक्स ए क्यूब, ठीक है, सिक्स ए स्क्वायर, माफ करें सिक्स ए स्क्वायर। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, एक अर्धवृत्त का क्षेत्रफल 308 वर्ग मीटर है तो वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी। क्षेत्रफल आपको दिया हुआ है और क्षेत्रफल का अर्धवृत्त का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, एक बटा दो, एक बटा दो आपका पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो आपके पास जो क्षेत्रफल दिया कितना दिया, 308 आपके पास दिया और आर जो है आपको वैल्यू ज्ञात करनी है। इसे ओपन कर दो, एक बटा दो आपका आ जाएगा नीचे, और पाई को ओपन करोगे तो बाईस बटा सात आपका आ जाएगा, और आर स्क्वायर जो ऐसे ऐसे रहेगा, 308 आपका इस साइड रहेगा। दो और सात को, ठीक है, दो और सात को दूसरी साइड ले जाओगे तो तीन से ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, और बाईस को नीचे ले जाओगे तो आपका ये बाईस नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो अब इसे सॉल्व करोगे, दो से आपका कट जाएगा, बाईस कट जाएगा, ग्यारह आपका आ जाएगा। ग्यारह आपको आप किससे काट सकते हो, ग्यारह को आप तीन सौ आठ से काट सकते हो, ठीक है, ग्यारह अट्ठाईस, ठीक है, ग्यारह अट्ठाईस कितने होते हैं, तीन सौ आठ, ठीक है, ग्यारह अट्ठाईस, ग्यारह से कट जाएगा तो ग्यारह के से काटोगे तीन सौ आठ को तो अट्ठाईस आपके पास आ जाएगा, और अट्ठाईस को मल्टीप्लाई करोगे सताईस से कितना होता है, अट्ठाईस से मल्टीप्लाई करोगे सताईस सौ एक सौ छियानवे, ठीक है, आपके पास कितना आ गया एक सौ छियानवे, और दूसरी साइड क्या था आपका आर स्क्वायर, ठीक है। अब आपको आर हटाना है तो इस साइड आपका स्क्वायर अंडर, माफ करें ये आपका, तो एक्स को ओपन करोगे तो आपके इस साइड बन के आ जाएगा, ठीक है, ऐसे करके, ठीक है। अब आपको देखना है कि एक सौ छियानवे जो होता है वो किसका स्क्वायर होता है, तो एक सौ छियानवे जो होता है वो आपका चौदह का स्क्वायर होता है, तो ये आपका यहाँ से स्क्वायर हट जाएगा तो चौदह एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आपके पास चौदह आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है दो संख्या का अनुपात एक अनुपात तीन है, उनका योग जो है वो दो सौ चालीस है और अंतर आपको बताना है, ठीक है, पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच जो अंतर है वो आपको बताना है। सबसे पहले आपने देख लिया एक संख्या हमारे पास कितनी, तीन एक दी हुई है, दूसरी आपके पास तीन अनुपात में दी हुई है, और इन दोनों का योग, ठीक है, इन दोनों का योग कितना दिया हुआ है, दो सौ अस्सी, दो सौ चालीस दिया हुआ है। तो अनुपात जो है, ठीक है, दो, दो दोनों अनुपात दिए हैं, दो भी वो, वो भी आपको प्लस कर देने हैं। एक प्लस तीन करोगे चार आपके पास आएगा, इस चार को आपको डिवाइड कर देना है 240 से। 240 से काट दोगे कितना आ जाएगा आपके पास, आ जाएगा 60, ठीक है। एक्स की वैल्यू आपके पास 60 आ गई, ठीक है। एक्स की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, 60 आ गई। अब इस, इस 60 को आप एक्स ए और एक्स बी से, ठीक है, एक्स ए हमने एक माना था, एक्स बी जो है हमने तीन माना था, तो इनसे मल्टीप्लाई कर दो, पहली वैल्यू आपके पास 60 आएगी, दूसरी वैल्यू आपके पास कितनी आएगी, 60 को मल्टीप्लाई करोगे तीन से 180, ठीक है। पहली यानी पहली संख्या आपके पास कितनी थी, 60 थी, दूसरी संख्या आपके पास 180 थी। दोनों का अंतर पूछा, दोनों को माइनस कर दो तो कितना आ जाएगा 120, तो दोनों का अंतर कितना है 120 का, तो ऑप्शन नंबर डी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, ये मैं क्वेश्चन मॉक टेस्ट पिछले प्रैक्टिस सेट में करवा चुका हूँ, तीन इसका सही आंसर रहेगा, वीडियो आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन बोलता है एक रेलगाड़ी 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रही है, यदि एक खंभे को 18 सेकंड में रफ्तार की तय करेगी तो गाड़ी की लंबाई क्या होगी, ठीक है। गाड़ी की लंबाई आपको ज्ञात करनी है और खंभे को, ठीक है, खंभे को कितने सेकंड में, 18 सेकंड में पार करती है। तो 40 किलोमीटर मीटर पर सेकंड में आपको जो है वो वैल्यू ज्ञात करनी है। तो 40 किलोमीटर को आप मीटर पर सेकंड में कर दो तो बटा पाँच बटा अठारह, ठीक है, पाँच बटा अठारह कर दो, ये कटता है कट जाएगा, ठीक है, नौ से कट आ, कितने से कट जाएगा, दो से कट जाएगा, नौ और बीस, बीस को मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करोगे पाँच से कितना आ जाएगा, सौ आपका आ जाएगा, सौ बटा नौ आपका आ जाएगा। इस सौ बटा नौ को, ठीक है, सौ बटा नौ मीटर पर सेकंड ही रहने दे, ठीक है। अब आपके पास फॉर्मूला क्या होता है ज्ञात करने का, चाल इक्वल टू दूरी बटा समय, ठीक है, दूरी बटा समय। तो दूरी आपको निकालनी है या फिर आप मान सकते हो कि रेल की जो लंबाई आपको माननी है, टाइम आपको दिया हुआ है। तो आपके पास जो स्पीड थी वो कितनी थी, सौ बटा नौ, और दूरी आपको ज्ञात करनी थी या फिर मान सकते हो प्लेटफॉर्म गाड़ी की लंबाई आपको माप करनी थी, या हमने मान लिया, ठीक है। समय आपके पास 18 दिया हुआ है, इस 18 को आप दूसरी साइड ले जाओ तो मल्टीप्लाई 18 आपके यहाँ हो जाएगी, 9 से आप कट जाएगा, 9 दूने 18 होते हैं, और 2 को मल्टीप्लाई करोगे 100 थे तो 200 मीटर, ठीक है, 200 मीटर जो है वो रेल की लंबाई आपके पास आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है ए प्लस वी का अंडर रूट का स्क्वायर, ठीक है, या फिर अंडर रूट ब्रैकेट का स्क्वायर, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, इसकी वैल्यू आपको हल करना है। तो आपको देखना है, आपको पता है A plus B under root का स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square plus two A B, ठीक है। इसे ओपन करोगे तो आपके पास फॉर्मूला क्या बनता है, A square plus B square plus two A B, और इसका इसके आगे माइनस है तो ये सॉल्व नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपके पास क्या बनना जाएगा, A square plus B square plus two A B, और आपके पास दूसरी वैल्यू क्या थी, माइनस ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो ए प्लस, ठीक है, ए स्क्वायर यहाँ प्लस का, यहाँ माइनस का, ये कट जाएगा, यहाँ बी स्क्वायर प्लस का है, यहाँ माइनस का, ये कट जाएगा, तो बच के जाएगा आपके पास टू ए बी, ठीक है, टू ए बी जो है आपके पास बच जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही रहेगा। फिर क्वेश्चन आता है, एक वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करें जिसकी या जिसका व्यास जो है वो पाँच सेंटीमीटर है। तो वृत्त का आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है और व्यास आपको दिया हुआ है। वृत्त के क्षेत्रफल का व्यास का फॉर्मूला क्या होता है, टू आर व्यास, ठीक है, टू आर, ठीक है, टू आर व्यास फॉर्मूला होता है। और व्यास आपको कितना दिया हुआ है, व्यास आपको दिया हुआ है पाँच, तो व्यास के बदले आप पाँच लिख लो। यहाँ कितना आ जाएगा, दूसरी साइड आपका पाँच आ जाएगा। आर आप यहीं रहने दो, दो को जो दूसरी साइड ले जाओ, ठीक है, दो आ रहा इस साइड आ गया, इसे अब आप काट दो तो ये आपके पास दो पॉइंट पाँच आ जाएगा, ठीक है, दो पॉइंट पाँच आपके पास आ गया। तो आपके पास आर जो है वो कितना आ गया, दो पॉइंट पाँच आ गया। क्षेत्रफल आप निकाल सकते हो कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, ठीक है, पाई आर स्क्वायर जो है वो किसका क्षेत्रफल होता है, वृत्त का क्षेत्रफल होता है। वैल्यू पुट कर दो, बाईस बटा सात गुणा आर हमारे पास था दो पॉइंट पाँच, दो पॉइंट पाँच बटा इसके, ठीक है, पॉइंट हटा दो, दस दस नीचे आ जाएगा, फिर आपका किससे कट जाएगा, फिर इस पूरी वैल्यू को आप काटोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, आपके पास आएगा उन्नीस पॉइंट चौंसठ, ठीक है। इस पूरी वैल्यू को बाईस बटा सात बटा दो पॉइंट पाँच या दो पॉइंट पाँच से मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास कितना आ जाएगा, उन्नीस पॉइंट चौंसठ जो आपके पास सही आंसर आ जाएगा। जीरो भी आप ले सकते हो, आपकी मर्जी है, सॉल्व आपको करके देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन है सात सौ उनतीस का वर्गमूल क्या होगा। सात सौ उनतीस का आपको वर्गमूल बताना है, ठीक है। तो सात सौ उनतीस जो होता है वो सत्ताईस का वर्गमूल होता है। सत्ताईस गुना सत्ताईस कितने होते हैं आपके, सात सौ उनतीस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये श्रृंखला दी है, आपको पुट करनी है, ठीक है। तीन नौ सत्ताईस और इक्यासी, ठीक है, ये किस बार संबंधित है, तीन को तीन से गुणा करो नौ आता है, नौ को तीन से गुणा करो सत्ताईस होता है, सत्ताईस को तीन से गुणा करो, सत्ताईस को तीन से गुणा करो कितना आता है, इक्कीस आता है, और इक्यासी को तीन से गुना करो, तीन का तीन आ गया, आठ ने चौबीस, आपका कितना आ जाएगा दो सौ तरतालीस, ठीक है, दो सौ तरतालीस जो ऑप्शन नंबर डी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है sine two theta plus cos two theta की मैन आपको वैल्यू आपको पता करनी है। तो इसकी वैल्यू जो होती है वो एक होती है। मैक्सिमम ये क्वेश्चन भी आपकी एग्जाम में नहीं पूछे जाते। बाकी वीडियो आपको पता नहीं, वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो देखने के लिए थैंक यू. जय हिंद, वंदे मातरम।